हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तनवीर और आप देख रहे हैं Nerdy Saim। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप किसी भी बड़ी excel फाइल की file size को reduce यानी कि कम कर सकते हैं सिर्फ एक मिनट के अंदर। So without wasting any more time, let's get straight into the video. तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक excel फाइल है और यहाँ पे मैं आपको इसका साइज भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी साइज यहाँ पे 81.8 MB show हो रही है। तो हम इसकी file size को reduce करने वाले हैं यानी कि कम करने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों हमें सबसे पहले इस फाइल को ओपन करना है। तो इसके लिए हमें इस पर राइट क्लिक करना है, then हमें ओपन पे क्लिक करना है, जिससे हमारी फाइल यहाँ पे ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक परसेंटेज इंक्रीज होता दिख रहा होगा। तो इसका मतलब है कि हमारी फाइल काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, इसमें काफ़ी सारा डेटा है। तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि हमारी फाइल ओपन होती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि हमारी excel फाइल ओपन हो गई है और यहाँ पे मैं आपको डेटा को शो कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा बड़ा डेटा है और इस excel फाइल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी सारी शीट भी है। तो हमें इसकी file size को reduce करने के लिए दोस्तों अपने कीबोर्ड पे F12 की को प्रेस करना है, जो कि शॉर्टकट की है सेव एज का, या फिर दोस्तों आप फाइल मेन्यू में जाइए और यहाँ पे आपको सेव एज पे क्लिक करना है, जिससे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Then आपको ब्राउज पे क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे सेव एज की विंडो ओपन हो जाएगी। अब आपको लोकेशन को सिलेक्ट कर लेना है जहाँ पे भी आपको आपकी reduce की हुई फाइल चाहिए एंड then आपको यहाँ पे फाइल नेम को टाइप करना है। तो मैं यहाँ पे इसके फाइल नेम को टाइप करूँगा, तो मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा स्मॉल साइज। और इसके बाद दोस्तों आपको आ जाना है सेव एज टाइप में। यहाँ पे आपको excel के मल्टीपल फॉर्मेट मिलते हैं सेव करने के लिए। आपको यहाँ पे excel बाइनरी वर्कबुक को फाइंड आउट कर लेना है। यहाँ पे आपको ये ऊपर मिल जाएगा और यहाँ पे लिखा होगा डॉट एक्सएल एस बी। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे एक्सटेंशन नेम नहीं दिख रहा है तो इसके लिए दोस्तों आपको this PC को ओपन करना है या फिर आपको किसी भी फोल्डर को ओपन करना है। Then आपको व्यू टैब में आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फाइल नेम एक्सटेंशन, तो आपको इसे चेक मार्क कर देना है, जिससे आपको आपके सभी फाइल का एक्सटेंशन नेम दिखने लगेगा। और यहाँ पे दोस्तों आप जब सेव एज टाइप में आएंगे तो यहाँ पे भी आपको सभी फाइल टाइप का यहाँ पे एक्सटेंशन नेम दिखने लगेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको excel बाइनरी वर्कबुक को सिलेक्ट कर लेना है। Then आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, जिससे आपकी फाइल यहाँ पे सेव होना स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे एक प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी फाइल यहाँ पे सेव हो गई है। तो मैंने इसे मिनिमाइज किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी फाइल सेव हो गई है और इसकी साइज भी reduce हो गई है। तो आप यहाँ पे इसकी साइज को देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है 35.3 MB। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने 50 से 55% इसकी file size को reduce कर लिया है। तो दोस्तों इस तरह से आप सिंपल प्रोसेस को फॉलो करके अपने किसी भी excel की file size को reduce कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दोस्तों आपको इसे एक बार ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। तो मैंने इस पर राइट क्लिक किया और ओपन पे क्लिक किया।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी Excel फाइल ओपन हो गई है। अब मैं यहाँ पे इंसर्ट फंक्शन को आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इसे ओपन किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। I hope कि video आपको पसंद आई होगी। तो video को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियोस लेके आता रहता हूँ।